ओपो ने कर दिया अपना नया फोन अनाउंस नाम है OPPO RINO 3 तो छलिए इस वीडियो में देखती हैं चेक करते हैं कि क्या है इस फोन की खासियत मेरा नाम कुश दिब आप देख रहे हैं टेकंड तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों camera setup से तो quad core camera setup आपको इसमें मिल रहा है इसमें आपको primary camera मिलेगा 64 megapixel का 13 megapixel का telephoto camera मिलेगा उसके अलाबा 8 megapixel का ultra wide camera मिलेगा और 2 megapixel का आपको इसमें depth sensor camera मिल रहा है aperture की अगर मैं बात करूँ तो 1.7 का aperture आपको primary camera मिल रहा है वहीं अगर मैं बात करता हूँ टेलीफोटो sensor की तो उसमें आपको 2.4 का aperture मिल रहा है अल्टरा वाइट की अगर बात करता हूँ तो 2.2 का aperture आपको मिल रहा है इसमें आपको 2.4 का aperture देखने के लिए मिल जाएगा depth sensor camera के साथ वहीं अगर मैं बात करूँ कैमरा में zooming option की तो 20 इंटू का आपको digital zoom मिल रहा है और 5 इंटू का आपको hybrid zoom देखने के लिए मिल जाएगा front camera के अगर मैं बात करता हूँ तो इसमें आपको dual camera setup मिल रहा है जो की पंचोल display camera setup है इसमें आपको बताना चाहूँगा 44 Megapixel का primary camera और 2 Megapixel का depth sensor camera आपको मिल रहा है बात करते हैं कुछ camera features के बारे में तो camera feature में अगर हूँ बात करते हैं तो cinematic video आप इसमें record कर पाएंगे उसके अलावा मैं बता दूँ आपको इसमें आपको ultra dark mode मिल रहा है जोगी आपको low light में भी picture click करने में काफी helpful रहेगा जिसमें आप काफी अच्छी detailing के साथ picture click कर पाएंगे बहिए अगर हम बात करते हो front camera की तो front camera में आपको bokeh mode देखने के लिए मिलेगा जिसको आप वीडियो कॉलिंग करते हुए भी यूज कर पाएंगे इसके अलावा front camera में भी ultra light mode आपको देखने के लिए मिल रहा है जिससे आप low light condition में बहुत बढ़िया selfies लेक पाएंगे जि इसको आप stabilize करने के लिए यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में तो video recording करते हुए stabilization का option आपके पास अवेलेबल रहेगा ultra steady mode 2.0 version के साथ जो की बहुत ही बड़ी output आपको देगा steady video record करने में camera के लावा दोस्तों बात करते हैं इसके display की तो display पे आपको मिल रहा है 6.24 इंच का super AMOLED डिस्पले जो की full HD plus resolution में आपको मिलेगा इसके लावा आपको in display fingerprint sensor मिलेगा जो की optical है आप इसको unlock करने के लिए use कर सकते हैं वहीं अगर माँ बात कर लेता हूँ तो design में इसमें आपको प्रोटेक्शन मिल रही है Gorilla Glass 5 की वहीं आपको जो है पोन का backside plastic का मिलेगा और फ्रेम भी आपको प्लास्टिक का देखने के लिए मिल रहा है तो यहां पर आपको durability का issue आ सकता है अगर आपको फोन को प्रोटेक्टिव रहा है तो आपको इसमें केस बिगारा यूस थात में करना बढ़ेगा दोस्तों दोस्तों बात कर लेते हैं बाकी वीचर और बाकी स्पैसिफिकेशन की तो मैं बताना चाहूंगा इसमें आपको प्रोसेसर दो देखने के लिए मिलेगा वह मिलेगा मीडिया टेक का हीलियो पी 95 जो की टेकनोलजी बेस्ट है इसमें आपको गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा देखने के लिए मिलेगा इसके लाबा दोस्तों इसमें आपको डूल कूलिंग टेकनोलोजी देखने के लिए मिलेगी जो की हाई-end गेम खेलते हैं आपको गेमिंग एक्सपीरियंस को बहुत ही ज्यादा हैं कर देगा बैटरी के अगर दोस्तों बात करो तो इसमें आपको 4025 अचकी बैटरी मिल रही है इसके लाबा इसमें आपको चार्जर दिया जा रहा है टाइप-C पोर्ट के साथ चार्जर दिया जा रहा है 30 वार्ट का आउ आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा प्रॉक्सीमीटी इंसर कॉमपार्स आपको सातारी इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे सया और दोस्तों पिसर नहीं है इंडिस्प्लेयों सेंसर मिल रहा है कि अबत करता花 सेवन मिल रहा है जो medios 1800 अविव novo सिर्म जाता इसम और फॉन किसी को देना है थोड़े समय के लिए तो आप उसको गेस्ट उज़र जो अनलॉक करके देख सकते हैं जिसमें आप अपने डेटा को प्रोटेक्ट रख सकते हैं और लिमिटेद एकसेस दे सकते हैं अपने पॉन में गेस्ट विजर को भाहिशे दोस्तों आगे बात क बहुत अच्छी मिल रही यह उपरेटिंग स्ट्रम ओपो के स्क्रीन इबस इंजिन को वह सपोर्ट करता है जो कि अपना एक डैबलेट फीचर है जिसमें आप अपने अप्लिकेशन को ज्यादा तरीके से देख पाएंगे आपको कलर रेजुलिशन आपको जो है और आपको द 18 वाला विडिंट आ इसमें आपको 3990 तक की रीज में मिलेगा और वहीं आपको बात करूं दोस्तों 56 वाले वेरीट की वह आपको मिलेगा 3290 तक की रेंज में रही अगी अपको एड़ जी अबस्कें तो तीन मिल जाएंगे डिसमें आपको पहला मिलेगा स्काइवाइट दूसरा मिलेगा मेड़ने ब्लाइक तीसरा मेले और अरॉरल ब्लू अच्छा पैकेज की बात करूं दोस्तों अच्छा पैकेज है और फोन में स्पेसिफिकेशन बहुत बढ़ी है उन पर अगर मां बात क अगर में बात करता है अगर में बात करता है अगर में बात करता हूं इसी के लिए अल्टनेट ऑप्शन की तो वन प्लस 70 के साथ आप जा सकते हैं थोड़ा ज्यादा कॉसली बढ़ेगा आपको बट उसमें आपको स्पेसिफिकेशन ज्यादा अच्छी देखने के लिए मिल जाएंगी तो इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करे कमेंट करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को बैल आइकन दबादें ताँ जो आपको अगली वीडियो को नोटिफिकेशन आपके फोन पर मिल जाए तो मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए झाल